हेलो दोस्तों, मैं Rishabh Chatterjee. आज की इस वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं Noise ColorFit Ultra 2 versus Amazfit GTS 2 mini। तो इन दोनों SmartWatch में से कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा उसका डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, यूजफुल लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। And दोनों प्रोडक्ट्स का लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अल्ट्रा 2 का तो दोस्तों मैंने अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो में बनाया है, इसका अगर आप देखना चाहते हैं वीडियो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। GTS 2 mini आपको दिखा देता हूँ डिजाइन कैसा रहेगा, अभी मेरे पास नहीं है बट कंपैरिजन के लिए मैं आपको दिखाता हूँ डिजाइन कैसा रहेगा। ओके, तो डिजाइन वाइज आप देखेंगे दोनों ही स्क्वायर टाइप SmartWatch है। अगर हम बात करें जो डिस्प्ले की, तो अल्ट्रा 2 में जो नया वाला मॉडल है इसमें 1.78 इंच का AMOLED display मिलता है। GTS 2 mini में 1.55 इंच का AMOLED display, तो इसमें ज्यादा बड़ा डिस्प्ले हमको मिलता है। अगर हम ड्यूरेबिलिटी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो दोनों का ही बढ़िया है। ट्रैकिंग की बात करें तो again both are same, S P O two, heart rate, sleep, step, ये सब आपको सब बेसिक चीज मिल जाएगा। स्पोर्ट्स मोड की बात करें तो फिर GTS 2 mini में 70 प्लस स्पोर्ट्स मोड है, इसमें 60 प्लस स्पोर्ट्स मोड, तो उसमें थोड़ा सा ज्यादा आपको स्पोर्ट्स मोड मिलेगा। बैटरी लाइफ की बात करें तो GTS 2 mini में क्लेम्ड है 14 डेज, इसका क्लेम्ड है 7 डेज, तो थोड़ा सा बैटरी लाइफ GTS 2 mini का आपको ज्यादा मिलेगा। ऑल्सो उसमें वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट आपको मिल जाएगा, इसमें कोई भी वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट नहीं है। GPS की बात करें, GTS 2 mini में GPS भी इनबिल्ट आता है, इसमें कोई GPS नहीं है। वाटर प्रूफिंग की बात करें तो GTS 2 mini में 5 ATM, this is IP68, 5 ATM ज्यादा बेटर रहता है in terms of water proofing, वो अंडर वाटर भी आप जा सकते हो उसे पहन के, ठीक है। प्राइसिंग की बात करें तो अल्ट्रा 2 इज 4499, 4500। GTS 2 mini की बात करें तो अभी मैं देख रहा हूँ 6500 पे मिल रहा है, तो ऑलमोस्ट 2000 रुपीज डिफरेंस है। अभी हम बात करते हैं पहले GTS 2 mini का क्या क्या एडवांटेज है। नंबर वन, उसका जो ब्रांड वैल्यू है वो ज्यादा है। Amazfit is an international brand, तो वो वॉच आप इंटरनेशनल भी कोई दूसरा कंट्री में भी खरीद सकता है, ठीक है। फिर कॉम्पैक्ट साइज आपको मिलता है, स्पोर्ट्स मोड थोड़ा ज्यादा है GTS 2 mini में, बैटरी लाइफ भी थोड़ा ज्यादा है, एंड वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट मिलता है, GPS भी है, एंड वाटर प्रूफ थोड़ा सा ज्यादा मिलता है GTS 2 mini में। अल्ट्रा 2 की बात करें दोस्तों, नंबर वन, इसका जो डिस्प्ले है थोड़ा सा ज्यादा आपको बड़ा लगे, मतलब बड़ा तो है ही साइज में, तो जब आप पहनेंगे थोड़ा सा ज्यादा प्रीमियम स्लाइटली लगेगा। एंड अगर मैं बात करूं प्राइसिंग भी आपको ऑलमोस्ट 2000 रुपीज कम का मिल जाएगा ultra 2 compare to GTS 2 mini। ये तो दोनों का एडवांटेज हो गया। अभी अगर सपोज मेरे को अभी खरीदना होता तो कौन सा मॉडल में खरीदता?
अगर बजट कोई भी इश्यू नहीं है दोस्तों, मतलब इन दोनों SmartWatch में कोई दोनों कोई भी एक SmartWatch आप खरीद सकते हैं, तो फिर मैं सजेस्ट करूंगा, मेरा, मेरा पर्सनल चॉइस भी है Amazfit का GTS 2 Mini, क्योंकि आपने देख लिया बहुत ज़्यादा फीचर्स हमको, मतलब बहुत सारे फीचर्स ज़्यादा मिलता है GTS 2 Mini में। तो if price no issue go for the GTS 2 Mini, definitely आपको फीचर्स ज़्यादा मिल रहा है। If price is an issue, value for money की बात करें तो Ultra 2 है, ठीक है। तो बेस्ड ऑन योर बजट आप देखिए, मेरा पर्सनल चॉइस अभी खरीदना होता budget no issue GTS 2 Mini। दोनों प्रोडक्ट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा दोस्तों। वीडियो अगर थोड़ा सा भी यूजफुल लगा तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। आज के लिए इतने था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.